वीडियो बना रहा हूं तो आप वीडियो में अंतनक बने रहें अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और चैनल स्थार्ट कर लीजे तो चलिए वीडियो स्टाट करते हैं तो जैसा कि आप लोगों को पता है 22 मार्च से पूरा देस लोगडाउन हो चुका था और क्रीब 6 मीने तक पूरा देस लोगडाउन रहा है उसके बाद कुछ राज्यों के अंदर यहाँ पर स्कूल खोलना स्टार्ट कर दिया था तो यहाँ पर दिल्ली की तर से जो ख़बर निकल कर आई थी कि हम अभी स्कूल और कोलीज नहीं खोलेंगे यहाँ पर चात्रों की स्टड़ी नहीं हो पाई आप लोगों को भी पता है जो दिल्ली के स्टूडेंट है उनकी इस बार अच्छी से पढ़ाई नहीं हो पाई है ओनलाइन स्टड़ी करवाई जा रही थी जहांपर काफी चातर इसके पास मुगाईल नहीं थे मुगाईल दिलाए गए और यहाँ तक की सरकार इंटरनेट का पैकेज का भी खर्चा दे रही थी वट फिर भी यहाँ पर करीब चातर नहीं पड़ पाई है जो स्टड़ी ओनलाइन स्टड़ी अच्छे से नहीं हो पाई है तो इसके कान यहाँ पर सरकार ने जो फैसला लिया है कि दस्वी और बार्वी के चातर है उनको यहाँ पर बोर्ड परमोशन दिलाए जाएगा कैसे दिलाए जाएगा यह मैं आपको बता देता हूं आप लोगों का बेकार आ सकता है जिसके कान बोर्ड परमोशन की अपील की है हमारी देश की जो शिक्षा मंत्री है रामेज पोक रियार तो उनको अपील की है देखते हैं क्या फैसला आता है और यहाँ पर अनुमान लगाया जा रहा है कि इस बार चातरों को बोर्ड परमोशन मिल सकता है और आप क्या चाता है कि आपको बोर्ड परमोशन मिलना चाहिए है नहीं कमेंट करके जूरूर अगर आपो वीडियो उच्छा है वीडियो को लाइक हो चैनल सबस्काइब कर लेगे और कमेंट में यह बताइए वाद से हैं और कौन सी स्टेट नाहीं कोई भी अपनेट